businessmathamatics पढ़ने वाले बी कॉम के प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल इंडियस ओ एफ टी में, जिसका फुल फॉर्म है ऑनलाइन फ्री टीच। आज हम पढ़ेंगे बिजनेस मैथ businessmathamatics में चैप्टर वन simulation equation का एक्सरसाइज एच, सॉरी सॉरी एच नहीं एम, एच तो हमने ऑलरेडी बना दिया है। आज हम पढ़ेंगे Exercise-M। तो Exercise-M का पहला क्वेश्चन आज सॉल्व करेंगे। इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि ऐसे प्रश्न जिसमें बार बार X Y X Y X Y Z सब रिपीट होते हैं लगभग तीनों, तो ये क्वेश्चन कैसे बनेगा। ठीक है, तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बना दिया था, हालांकि नाम थोड़ा अलग लिखने के कारण वो वीडियो भी सर्च में नहीं आ रहा है, इसलिए फिर से मुझे Exercise-M का एक वीडियो बनाना पड़ रहा है शुरुआत से। तो पहला क्वेश्चन क्या है ये जानने के लिए आपके पास एक बुक होना चाहिए। बुक है तो निकाल करके बैठिए, नहीं है तो फिर अभी आपको तुरंत नोट करना है, तो उसके लिए आपके पास एक कॉपी होना चाहिए। ठीक है, तो note this question. Question first है एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई बराबर तीन बटे दो। इसको मैं चलो पहला समीकरण कहता हूँ। दूसरा है एक बटे वाई प्लस एक बटे जेड बराबर पाँच बटे चार। इसको मैं दूसरा समीकरण कहता हूँ। ये पहला था, ये दूसरा। तीसरा है एक बटे जेड प्लस एक बटे एक्स बराबर तीन बटे चार। इसको मैं तीसरा समीकरण कहता हूँ। अब ऐसे प्रश्नों में करना ये है, तीनों समीकरण को आपस में जोड़ना है, तो आपको लिखना पड़ेगा समीकरण एक प्लस समीकरण दो प्लस समीकरण थ्री। जोड़ने का नियम आपको पता है, बराबर के इस तरफ जो चर अचर राशि होती है एक्स वाई वाले, ये आपस में एक साथ जोड़ेंगे, और इधर जो नंबर्स हैं जिसमें एक्स वाई नहीं होता वो आपस में एक साथ जोड़ेंगे। तो ऐसे आपको जमाना होगा। तो सबसे पहले हम लिखेंगे एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई, फिर एक बटे वाई प्लस एक बटे जेड, फिर एक बटे जेड प्लस एक बटे एक्स। ये हमने पूरा लिख लिया। अब इस तरफ इनके मान को लिखेंगे, जो कि पहला मान है आपका तीन बटे दो प्लस दूसरा मान है आपका पाँच बटे चार और तीसरा मान है आपका तीन बटे चार। अब जोड़ना है ना, तो सबसे पहले आपको देखना ये है कि जिनके हर समान हो उनको एक साथ जमाओ। जैसे एक बटे एक्स और दूसरी जगह का है यहाँ पर है, उसको इसके बगल में लिख लो।
फिर बाकी देखो ये आपस में जमे हुए हैं, एक बट्टे वाई के बगल में एक बट्टे वाई है, एक बट्टे जेड के बगल में एक बट्टे जेड है, ठीक है। यहाँ पर हम इनको क्या करेंगे, इनका हर समान करेंगे जैसे उनका किया। जैसे यहाँ दोनों में चार है पर इसमें नहीं है, तो इसके में चार लाने के लिए आप क्या कर सकते हो, तीन बट्टे दो में दो का गुणा, तो तीन दूनी छः हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा। तो आपको लिखना क्या है, इसको बदल के आपको लिखना है छः बट्टे चार प्लस वो पुराने पाँच बट्टे चार प्लस तीन बट्टे चार। अब जैसे हर समान हुआ, अगली बार में सिर्फ एक बार चार लिखेंगे क्योंकि तीनों के हर में एक बार चार आ चुका है, तो उसको बस एक ही बार लिखेंगे अगर समान हो तो। अब सबको जोड़ना है तो आप लिख देंगे छः प्लस पाँच प्लस तीन। अब इनकी तरफ आते हैं, यहाँ दोनों में एक्स हो चुका है तो हर समान होने पर एक बार एक्स लिखेंगे और एक और एक जुड़ेगा तो ये वन प्लस वन लिख दीजिए। सेम यहाँ पर भी दोनों में वाई है तो एक बार वाई लिखेंगे, उनका एक जुड़ेगा तो वन प्लस वन। अब यहाँ पर भी जेड समान है तो एक बार जेड, इनका वन प्लस वन। इस तरह से मैं ऊपर में लिख सकता हूँ दो बटे एक्स, दो बटे वाई, दो बटे जेड बराबर छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह बटे चार। यहाँ पर कटेगा तो दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, ये आप काट सकते हैं। अगले स्टेप में आप लिखेंगे ये सात बटे दो। अब आपको दिख रहा है सब में दो है, तो जो कॉमन हो उसको आप बाहर निकाल लेंगे, तब यहाँ एक बटे एक्स बचेगा, एक बटे वाई बचेगा, एक बटे जेड बचेगा। अब जो दो यहाँ गुणा है वो इधर आके भाग करेगा, मतलब नीचे आएगा, तो एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई प्लस एक बटे जेड बराबर आप लिखेंगे सात बटे दो, और ये वाला दो आएगा इसके नीचे में इस तरह से, जो कि होना कुछ नहीं है, गुणा हो जाएगा दो दूनी चार। अब आपको लिखना है एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई प्लस एक बटे जेड। अब इसके बाद हमें क्या करना है, <clears throat> इसके बाद हम देखेंगे हमारा एक बटे एक्स, सॉरी एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई का मान क्या था समीकरण एक में, उसी को यहाँ रखेंगे। तो आपको लिखना पड़ेगा, इसको नाम देते हैं समीकरण चार, ठीक है। तो समीकरण चार में समीकरण एक का मान रखने पर, ठीक है, ये हमने बोला, अब हम मान रख देते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको हटा करके x बटे एक्स प्लस एक बटे वाई का मान था तीन बटे दो, उसको रख देंगे, प्लस एक बटे जेड, तो ये जो है ये तो ऐसे ही रहेगा, बस यहाँ पर इनको हटा करके उसका मान लिखा गया है, ठीक, बराबर सात बटे चार भी रहेगा। अब क्या करेंगे, एक बटे जेड यहीं रहेगा, सात बटे चार के पास ये लोग आ जाएंगे, तो ये प्लस है, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस, तो माइनस तीन बटे दो लिखना है। अब मैं क्या करूंगा, इनका हर समान करूंगा जैसे मैंने पहले ऊपर में किया था।
तो एक बटे जेड बराबर सात बटे चार, और फिर से वही यहाँ चार है तो यहाँ भी ला सकते हो कितने का गुणा करके, दो का। तो आपको दो का गुणा कर लेना है। तो ये हुआ तीन दूनी छः, दो दूनी चार होगा, तो आखिर दोनों में चार आना है तो आप चार को एक बार लिख दो या फिर एक स्टेप बाद आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही सही है, ठीक है। इसके बाद एक बट्टे जेड बराबर आपको लिखना है, सात में छः जाएगा तो एक बट्टे चार। अब आपको पता है चार का यहाँ गुणा होगा तो चार एकम चार, जेड का यहाँ गुणा होगा तो जेड एकम जेड। इस तरह से आप कह सकते हैं कि जेड का मान निकला चार। क्या निकला बच्चों, चार निकला। अब जब जेड का मान आपने निकाल लिया तब बाकियों का भी मान निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलो ऊपर में आते हैं, समीकरण को देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमने जो लिखा था जहाँ पर जेड है, तो देखो जेड यहाँ पर भी है और इस वाले में भी है, तो यहाँ पर आप रखेंगे दूसरे में तो आपको y का मान मिलेगा। तो आपको लिखना पड़ेगा समीकरण दो में जेड का मान रखने पर, ठीक है। समीकरण दो क्या है, एक बट्टे वाई प्लस एक बट्टे जेड बराबर पाँच बटे चार, ठीक, ये हमने मान रख दिया। अब मैं क्या करूंगा, एक बट्टे वाई को एज it is लिखूंगा। अब जेड के जगह मुझे पता है जेड का मान कितना आया है, चार, तो मैंने चार लिख दिया, ठीक है। और आप बुक में चेक कर सकते हैं जेड का मान चार आया है, जो कि आंसर में आपको दिया भी है, ठीक। तो ये मैंने जेड को हटा के वहाँ क्या रख दिया, चार रख दिया। सेम काम जो उसमें किए थे, ये इधर प्लस में है, इधर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो पक्षांतर करेंगे तो ये प्लस एक बट्टे चार इधर क्या हो गया, माइनस एक बट्टे चार। उसके बाद एक बट्टे वाई बराबर हमें लिखना है, दोनों के हर समान है तो एक बार चार, पाँच में एक घटेगा तो पाँच में एक घटेगा तो चार आएगा, नीचे के चार ऊपर के चार घटेंगे तो एक आएगा, तो एक बट्टे वाई बराबर एक। अब वाई कम वाई, तो हम कह सकते हैं y का मान कितना निकला, एक निकला। अब y का भी मान पता है तो आप उसको समीकरण एक में रख दो, जिससे क्या होगा, x का मान निकल जाएगा, है ना। तो आपको लिखना पड़ेगा समीकरण एक में y का मान रखा या रखने पर, जो कि है एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई बराबर तीन बटे दो, यही है ना, चेक कर लेते हैं, हाँ यही है, ठीक। अब y का मान आपको पता चल गया कितना निकला है, एक निकला है, आप ऊपर में देख सकते हैं ये y का मान एक है। तो हम क्या करेंगे, एक बटे एक्स प्लस एक बटे एक लिखेंगे। अब आपको ये पता होना चाहिए बटे में एक रहता है, लिखते नहीं है, तो यहाँ पर सिर्फ प्लस वन है। अब वो प्लस वन इधर आके माइनस वन हो जाएगा, इस तरह से। यहाँ पर हम सॉल्व कैसे करेंगे वो आपको देखना बहुत ज़रूरी है ताकि आप सीखें। इसका गुणा इसमें करेंगे जो हर है, हर का गुणा अंश में करेंगे तो दो एक कम दो बटे दो का दो रहेगा। अब तीन में दो घटेगा एक बटे दो, एक बटे एक्स। अब आप कहेंगे दो एक कम दो, एक्स कम एक्स, एक्स का मान निकला दो। अतः आपको लास्ट में कहना है एक्स बराबर दो, वाई बराबर एक, जेड बराबर चार, ये आपका आंसर है। ठीक, तो इस तरह से बन गया Exercise-M का क्वेश्चन नंबर वन। तो ऐसे ही सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो आपको बना करके देखना है, कमेंट करके बताना है ये वीडियो कैसा लगा, आपको समझ में आया कि नहीं। मेरा उद्देश्य था आपके डाउट क्लियर करना। अगर डाउट क्लियर हो गया होगा तो like, subscribe and share. Bye bye.